आज की वीडियो में हम पाइपिन वाला भी बनाएंगे पहले बिब के लिए पाइपिन तयार करकर रखते हैं आज के लुआ घ्याएंटे जाएंगे कलुआ एक लाला भी आज में हामारा ये तरोगया हमारा है झाली के लाने हैं और बीच में हमें विवाला कपड़ा लगाना है ओपर से कोटन फोम ज्यान रहे नीचे अस्तर ओपर कोटन फोम बीच में विवाला कपड़ा और कंधी पर सिलाई लगा देंगे गले में सफाय के लिए एक पैर की सिलाई लगा देंगे अब हम चारो तरफ भी ऐसी सिलाई लगाएंगे जैसी गले में लगाई है ताके पाइफिल लगाने में परिशानी ना हो पाइफिल लगाते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि पाइफिल खीच के न लगाए धिले हाथ से लगाए अगर पाइफिल हमने खीच के लगा दी तो पाइफिल में सफाय नहीं आएगी इसलिए नरम हाथों से लगाए बिल्कुल हलके हलके हाथ से अब उपर से फोल्ड करेंगे हम इसे बिल्कुल फिक्स करके उपर कुना निखले जरासा भी नहीं तो ठोका यह सही से नहीं बनेगा अब आप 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 झाल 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 अब हमें गले में भी ऐसी ही पाइपिन लगानी है मगर ध्यान रहे आठ दस इंच छोड़के तब ही लगानी है मैंने आठ इंच छोड़िया यह अपनी मर्जी के मताबिक इसे छोटी बड़ी भी बना सकते हो झाल झाल अब हमें इसमें कट लगाने हैं यह कट इसलिए पाइपिन मोड़ते समय दिक्कत ना है अगर यह कट ना लगाए तो पाइपिन सही से नहीं मूड़ेगी फिर कि वह पर से सुरू करेंगे इसे हैं अब अब झाल। यह जो हम कोनर लगा रहे हैं यह खुबसूरती के लिए कर दो अब इन्हें पल्ट लेंगे हम और अब हम इन्हें इक्सार करके काट देंगे काटने के बाद हमारा भी तैयार हुआ झाल झाल